असलामेकों भीजर्स आप देखें मिक्सिंटेटेंबेंट्स चैनल और आज हम आपको यह गाउं दिखा रहे हैं यह देखें और सासाथ बहुत ही खुब्सूरत से द्रख्त लगे हैं यह रोड़ है माशゃला बहुत ही यह देखें बहुत ही खुबसूरत गाउं हैं और दूर दराज वो देखें घर भी हैं गाउं में घर करीब करीब नहीं होते हैं बहुत दूर दूर होते हैं और यह देखें यह सूरज देखें बहुत ही खुबसूरत है माशेल्ला अभी सुबा का वक्त है और बहुत ही प्यारा सा गाउँ है हमारा ये देखें और ये देखें ये घास है बहुत खुबसूरत है माशेल्ला आपको दिखाते हैं कि घास कैसे काट रहे ये देखें ये घास काट रहे आपको करीब ह के दिखाते हैं आसवा क्लोज करते हैं यह देखें यह देखें कैसे यह गास का चाप भी देखें और यह देखें सासर इदर का भी मजारा आप देख रहे हैं यह भी गउए दूर जिराज आपको गए नजर आ रहे हैं यह देखें माशाला बहुत देखें रहे हैं यह देखें यह देखें यह नाले हैं तो इसमें से पानी आता है और खेतों में पानी जब लगाते हैं तो इन नालों में से पानी आता है और यह देखें यह देखें यह देखें यहां से पानी इसको पगाते हैं यह जा रहा है देखें बहुत ही खुब्सूरत है और बहरा बहरा गास यह देखें यह भी एक नाला है यह भी बहुत खुब्सूरत है यह देखें माईशालाफ यह देखें यह केतों में ट्रेक्टर चल रहे गर्मी बहुत है और देखें इस बच्चे को पसीना भी आया हुए चोटा सा बच्चा है यह देखें सुबह सुबह भी इतनी गर्मी है कि पसीने चूट रहे हैं कैसे घास काट रहे हैं तो वीवर्स हम आपको आगे भी दिखाते हैं यह प्यारा सा गाओं यह देखें यह हर तरफ खेत ही खेते हैं और आपको द्रक्ट भी दिखाते हैं खुब्सूरत से आप कैशनाल कीं मोसं तो नहीं है लेकिन यह दिखा रहे हैं यह देखें गला खराब है तो यह दматर आगार情ू है hybrid इसलिए आपका वास क्लाया और यह सासा लसूरे का द्रक्त है यह देखें तो लसूरे का अचार बहुत मज़े का बनता है यह देखें अभी खत्म हो चुके हैं और अब इसकी मौसम जा रही है तो यह थोड़े बहुत खड़े बाकी तोड़ नहीं है लसूरे यह देखें यह देखे अधिक है और यह देखे अ हूँ है यह देखें अ गौ में सुबह बहुत अच्छा मौसम होता है और बहुत अच्छा लगता है बाहर घूमना थंडी थंडी आवाँ चल रही होती है और इसमें इंसान की सिहर पर बहुत अच्छा असर पड़ता है और आगे जाके हम आपको घरेलू सबजी दिखाते हैं कि कैसे सबजी लगी हुई है यह एक और पौद आपको दिखाते हैं यह है जामन जामन का पौदा है चोटा सा भी यह देखें अ यह देखें बहुत प्यारा है अभी चोटा सा अभी इस पर जामन नहीं रगते यह अभी त्यार होगा यह देखें यह देखें और अब आपको हम लोग सबजी दिखाते हैं जाके के सबजी कैसी है यह देखें यह चीडिया बैठी है नजर आ रही होगी यह देखें यह लकडियां के ओपर बैठी है बहुत खुबसूरत है माशाला तो पहले वह लड़का घास काट रहा था है रोडगरास उसका नाम है रोडगरास और यह देखें यह जवार यह जवार भी उसने काट के रखी है यह देखें और यहां के गाहँ में अक्सर बच्चे काम करते हैं क्यांकि उनके माली हालात इतने इच्छे नहीं होते तो फिर उनको काम करना पड़ते हैं यह देखेंए छोटे से बच्चे हैं और काम करते हैं यहां पर तो अब हम चलते हैं सबजी की तरफ यह यह सबजी है और हम लोग जा के आपको दिखाते हैं यह देखें करीब से दिखाते हैं के सबजी में क्या-क्या है और दिखाते भी हैं यह देखें यह साथ रोड चल रहे हैं और यह देखें यह घास बहुत ही खुब्सूरत है यह देखें यह देखें और यह साथ में यह देखें यह जानवर खड़े हैं और यह हमारी सबजी में जो आपको दिखाने आया थे हम लोग यह देखें यह सबजी और यह है गवार फली जिसमें यह लगी है यह देखें यह गवार फली है और यह साथ में भींडी यह देखू भींडिया बहुत अच्छी है यह देखें बहुत ही प्यारी सी यहां पर गौ में तो ताजा सबजी होती है माशालाह खुदी अपने केतों में लगाते हैं सबी और यह देखें बहुत ही प्यारी लग रहे हैं यह देखें यह तियार हो भी है तो आप इसको तोड़ेंगे यह देखें माशालाह यह देखें बस छोटी सी जगह है सब्जी की और यह तोरी है तोरी की सब्जी है यह देखें अब इसके पर यह देखें यह फूर लगे हुए और आगे आपको दिखाते हैं हरा धनिया तो यह देखें हरा धनिया है यह अब इसके बीच बन गए है यह देखें अब सूखने के लिए खड़े हैं और यह देखें यह कद्दू है और एक और चीज आपको दिखाते हैं टमार्चर तीमाटर देखें एक ही पड़ा है अभी यह देखें अभी कच्च्च्च्च्च्च्च्च् डुक्स् именно टमाटर बहुत प्यारा लग रह Use a10 के और यह साथ नीम रखते ज़िए ओ यह संसाथ शैटू जब और ये देखें सब्सक्राइब की जिया गरें बेले द्रुखतों पर चड़ता है तो फिर बहुत उपर तक जाती है ये सब्सक्राइब ये अपर जाती है और ये नेचे रहता है लगत लगती है और ये देखें और यह पुदीना पुदीना देखें यह देखें पबरी पुदीना भी सात है यह पभरी हुआ हुआ यह है यह उस प्जजाब मेरे बहुत आपको लेας थी है यह है देखें और ये भी द्रख्तों के उपर चड़ रही है तोरी की बेले ये देखें तो वीवर्ज आज कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक करें शेयर करें, कुमेंट्स करें और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर की करिएगा ठैंक यू, अलाँ हाफीज